हेलो ही नमस्कार दोस्तों टेकी विशाल चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बताऊंगा कि आप लोग अपने किसी भी ओपरेटर के सिम की स्पीड को किस तरीके से इंक्रीज कर सकते हो जिया दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को एक ऐसी कमाल की सेटिंग बताऊंगा अगर दोस्तों आप लोग इस सेटिंग को ओन कर देते हो तो आप लोग अपने मुबाइल फोन का जो इंटरनेट होता है उसको दस गुना तक इंक्रीज कर सकते हो तो अगर अगर आप भी इंटरनेट की स्पीड से परिशान हो और आप इंटरनेट की सपीड को बूस्ट करना चाते हैं तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बहुत कमाल की सिग्रेट ल्युद्ट हीडन सेटिंग बताऊंगा बस आपको सेटिंग को ओन करना है उसके ब पैसा नहीं लगता बिल्कुल फिरी में लाइक होता तो लाइक कर लिजे और दोस्तों इसके बाद आपको मारे चैनल को सपोर्ट करना होगा सब्सक्राइब करके तो सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और इसके बाद यहाँ पर आप सभी को नोटिफिकेशन बैल को अन बटन कर देना है इसके बाद आपको करना क्या है यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचा आजाना नीचा आने के बाद यहाँ पर आप सभी को लिखके बताना है कि ये वीडियो आप लोग लिख सकते है MUSIC आजव में आप सभी की कमेंट जो है देखता हूं उनको like करता हूँ यहाँ पर मैं सारा काम आपकी comment के साथ करता हूँ और मैं आपको reply भी करता हूँ तो चलिए दूस्तों वीडियो को start करते हैं और मैं आप सभी को कमाल की setting के बार में बताता हूँ तो काई सबसे पहले यहाँ पर मैं आप सभी को अपने mobile phone की internet की speed दिखा देता हूँ कि यहाँ पर मेरे को कितनी आ रही है तो यहाँ पर मैंने उकला का speed test जो है वो open कर दिया इसके बाद यहाँ पर मैं अपनी internet की speed को test करूँगा तो यहाँ पर देखिए सर्चिंग हो चुका और यहाँ पर internet की speed अब यह बताएगा कि यहाँ पर मेरे को इस वक्त कितनी speed यहाँ पर मुझे मिल रही है तो जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर मैंने आप सभी के सामने speed test को on कर दिया है तो जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मेरी uploading speed जो है यहाँ पर 3 MB तक की है लगबग और यहाँ पर मेरी downloading speed जो है वो लगबग 8 MB तक की है तो आप आपको करना क्या है आपको अपने phone में छोटी से application को download करना इसका नाम है 1.1.1.1.1 थोड़ा अजीब सा नाम है simple application को जब आप अपने phone में open करोगे यहाँ पर आप से भी को disconnect लिखावा नजर आएगा तो यहाँ पर आपको simple इसको on कर देना और यहाँ से आपको इसको connect कर देना अपने server के साथ दोस्तों यह जो setting है जो application है आप सभी के जो on सभी SIM है एटल, आइडिया, वोड़ोफोन, जियो सब यहाँ पर अच्छी तरीके से proper काम करेगा अब देखें यहाँ पर मैंने setting को own कर दिया है इसके बाद यहाँ पर मैं आप सभी के सामने दुबारा यहाँ पर आपके सामने अपना speed test करके दिखाऊंगा तो ग्याँ जैसे के यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मेरी downloading speed जो है वो लगबग 4 MB तक की बढ़ चुकी है और मेरी uploading speed जो है वो 1 MB तक की बढ़ चुकी है